Hello everyone, welcome back again to my channel Replenish Education and I hope you are doing good. So as you all know, कल हमारा सॉफ्टवेयर के थ्रू फर्स्ट एग्जाम हुआ था। इसके रिगार्डिंग मैंने लाइव रिव्यूज़ भी दिए थे कि कैसा आपका एग्जामिनेशन हुआ था। इसके बाद भी बहुत सारे बच्चे हैं, बहुत सारे कैंडिडेट्स हैं जिनको बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ रही है, बहुत सारे डाउट्स हैं, बहुत सारी क्वेरीज हैं। उन्हीं के लिए ये मैं वीडियो बना रही हूँ जिसमें मैं बताऊँगी कि किन चीज़ों का हमें ध्यान रखना है, क्यों, क्या बातों का हमें ध्यान रखना चाहिए, कैसे हम अपना अच्छे से एग्जामिनेशन दे सकते हैं, बच्चों से क्या गलतियाँ हुई हैं, उसके रिगार्डिंग मैं ये वीडियो बना रही हूँ। तो देख लेते हैं कि क्या कुछ हमारे पास हुआ था और बच्चों ने क्या गलतियाँ की थी जो आप लोगों को गलतियाँ नहीं करनी। सो, आप सब कुछ बच्चों ने लॉगिन जो है वो लेट किया था। तो जो आने वाले एग्जामिनेशन है, जिन बच्चों का फर्स्ट टाइम एग्जाम हुआगा, तो उन सभी को ध्यान रखना है कि वो लॉगिन 20 मिनट पहले करें। तो कई बार क्या हुआ था, पोर्टल पे लॉगिन नहीं हो रहा था, ये प्रॉब्लम आई थी, तो आप सभी 20 मिनट पहले उस पर लॉगिन कर लें, ठीक है। लॉगिन करके बाद इंस्ट्रक्शन ज़रूर पढ़ लें और उसके बाद आपका पेपर स्टार्ट हो जाएगा। पेपर साइड में दिखता रहेगा, राइट साइड में, वहाँ पे टाइमर भी दिखता रहेगा आपको ऊपर, आप लोगों की वीडियो रिकॉर्डिंग भी चलती रहेगी। अब स्टार्ट कैसे होगा, लॉगिन करोगे उसके बाद क्या है हमारे पास, वहाँ पर हमारे पास एक वीडियो का बॉक्स है। इसमें यहाँ पर आप ये जो आपकी वीडियो, इसमें वीडियो चलती रहेगी, इसी में आपका फेस दिखेगा। तो यहाँ पर आपके पास ये फोटो कैप्चर करने का ऑप्शन आएगा, यहाँ पे लिखा आएगा कैप्चर फोटो। कैप्चर फोटो पे क्लिक करोगे तो आपकी फेस की फोटो आ जाएगी और नीचे लिखा होगा अपलोड फोटो, यहाँ से फोटो अपलोड हो जाएगी। एक और तीसरा बॉक्स भी होगा, तीसरे बॉक्स में दिखेगी आपकी आईडी। कैसे दिखेगी आईडी, तो ये जो आपका वीडियो रिकॉर्डर है, ठीक है, इस वीडियो में अपने फेस के आगे क्या दिखा दोगे आप, आईडी दिखा दोगे। अपनी आईडी मतलब कि आधार कार्ड, वोटर कार्ड, आपकी जो भी पैन कार्ड है वो आईडी, आपका रोल नंबर, admit card नहीं, वो आईडी आप दिखाओगे। और यहाँ पे अगेन यहाँ पर लिखा होगा कैप्चर फोटो, कैप्चर फोटो के ऊपर क्लिक करोगे तो फोटो कैप्चर हो जाएगी, क्लिक हो जाएगी, ठीक है, क्लिक हो जाएगी तो यहाँ पर नीचे लिखा होगा अपलोड फोटो, तो यहाँ से फोटो अपलोड हो जाएगी, ठीक है। इसके बाद आपका एग्जामिनेशन स्टार्ट हो जाएगा। एग्जामिनेशन कैसे स्टार्ट होगा, यहाँ पे राइट साइड में आपको पेपर दिखता रहेगा, पेपर दिखता रहेगा और साइड में आपका चलता रहेगा timer. I hope mock test आप लोगों ने दिया होगा, जिन्होंने अब तक mock test नहीं दिया था तो आप लोगों को ये वीडियो से भी और चीज़ हिंट भी हो जाएगी, प्लस मैंने mock test की भी वीडियो बनाई हुई है। इसके बाद क्या हुआ था, अलर्ट मैसेजेस आ रहे थे बच्चों को। अलर्ट मैसेजेस क्यों आए थे? अलर्ट मैसेजेस इसीलिए आए थे क्योंकि हम कंटिन्यूसली मुंह नीचे करके हम लोग लिख रहे थे, तो ऑब्वियसली मैसेज तो आना ही था ना, क्योंकि जो वीडियो रिकॉर्डर चल रहा था उसमें बच्चों का पूरा व्यू नहीं आ रहा था, आधा व्यू था, ठीक है। आधे व्यू में बच्चों की शीट्स नहीं विजिबल थी, हैंड मूवमेंट चाहे दिख रही हो पर शीट्स विजिबल नहीं थी, तो इसीलिए मैसेज आ रहा था कि शो your face, ये मैसेज आ रहा था, ठीक है। इसके बाद क्या है, अगर हम बहुत ज़्यादा किसी बच्चे ने अगर मूवमेंट की है, उनके पास मैसेजेस आ रहे थे do not move your face, बार बार अपने मूवमेंट मत करो, ज़्यादा मूवमेंट न मत करो, ठीक है। और क्या मैसेजेस आ रहे थे, मैसेजेस अलर्ट मैसेज आते हैं, स्क्रीन के ऊपर लिखा आता है, बोलता कोई भी नहीं है, स्क्रीन के ऊपर लिखा आता है try to show your answer sheet. ऐसा कुछ मैसेज भी आता है कि आप ट्राई करो आंसर शीट दिखाने की, ठीक है। ऐसा कुछ फिक्स नहीं है कि आंसर शीट दिखाओ ही दिखाओ, बट वहां पर ये मैसेज आता है कि आंसर शीट दिखाओ, ठीक है। इसके बाद है जब आपके तीन घंटे पूरे हो जाते हैं, जब तीन घंटे पूरे हो जाते हैं तो आपके पास मैसेज आता है stop writing, stop writing dot three hours complete होने के बाद ही आपका क्या आ जाएगा, स्टॉप राइटिंग। और उसके बाद आप लोगों को क्या करना है, आपकी पीडीएफ बना लेनी है। अब बच्चों को बहुत ज़्यादा डाउट है कि पीडीएफ कैसे बनानी है। पीडीएफ से रिगार्डिंग बात करने से पहले बात कर लेते हैं आंसर शीट की। आंसर शीट में बहुत सारे बच्चों ने अभी भी जो अपनी पीडीएफ जो देखी है आंसर शीट की, उन्होंने क्या किया, प्रिंट आउट निकलवाने थे ना आपको, प्रिंट आउट क्या कर दिया, दोनों साइड निकलवा दिया, फ्रंट भी और बैक भी। ये सबसे बड़ी गलती की है। जब आप लिखोगे फ्रंट भी और बैक भी, उसके बाद आप पीडीएफ बनाओगे, फोटो क्लिक करोगे, तो जो एक साइड लिखा हुआ आता है दूसरी तरफ छप जाता है, ठीक है। कई बार ऐसे लिखा आ जाता है तो पीडीएफ में आपको आपके जो पेजेस हैं वो क्लियर नहीं दिखते। तो क-, जिन बच्चों ने दोनों साइड अगर करवा भी ली है पर लिखना एक ही साइड, ठीक है, ए वन साइड ही लिखना है आप लोगों को आपके आंसर शीट में, ठीक है। तो ये सबसे बड़ी गलती है, कुछ बच्चों ने गलतियां की है, ये बच्चों को ध्यान रखने आगे वाले पेपरों में ये गलती ना हो। इसके बाद डॉट थ्री आवर्स के बाद जब आपका ये मैसेज आ जाता है, इसके बाद आप ट्राई करो कि तभी के तभी आप पीडीएफ बना लो। पीडीएफ के रिगार्डिंग सबसे बड़ी क्वेरी क्या है, क्या हम दूसरा डिवाइस यूज़ कर सकते हैं? तो काफ़ी बच्चों ने दूसरा डिवाइस ऑब्वियसली यूज़ किया, क्योंकि जिन बच्चे जो बच्चे यूज़ कर रहे थे लैपटॉप, लैपटॉप से तो आपकी पीडीएफ नहीं बनेगी ना, पीडीएफ तो आपको फ़ोन से बनेगी। तो जिन बच्चों ने फ़ोन से, अ, लैपटॉप यूज़ किया, लैपटॉप के साथ उन्होंने फ़ोन का यूटिलाइजेशन भी किया है, फ़ोन से फ़ोटो क्लिक करके और फिर आपकी पीडीएफ बना ली। पीडीएफ चाहे उन्होंने मेल पर भेज दी है, चाहे ड्राइव पर भेज दी है, जैसे भी, अ, या फिर ब्लूटूथ से अपने उस पर भेज दी है, तो उन्होंने क्या किया, पीडीएफ बनाई। दूसरा डिवाइस आप यूज़ कर सकते हो बाद में, ठीक है। अ, और इसके बाद आपको क्या करना है, पीडीएफ अपलोड कर देनी है। पीडीएफ कैसे अपलोड करनी है, आपकी स्क्रीन पर ही उस टाइम पर भी चलता रहेगा। जिन बच्चों के पास एक ही डिवाइस है, वही डिवाइस से आपने फ़ोन यूज़ किया हुआ है, लॉगिन किया हुआ है, और उसी डिवाइस से आप लोगों को बनानी है पीडीएफ। तो आप लोग क्या करोगे, इसको मिनिमाइज़ कर दोगे। मिनिमाइज़ का मतलब क्या होता है, जो रिसेंट टैब है उसे दबा दो, ठीक है। तो काफ़ी बच्चों का तो लॉग आउट नहीं हुआ मिनिमाइज़ करके, कुछ बच्चों का लॉग आउट भी हो गया है। तो अगर आपका लॉग आउट हो भी गया है तो आप दोबारा से लॉग इन कर सकते हो। अगर लॉग आउट हो भी गया है तो दोबारा से आप लॉग इन कर सकते हो, और लॉग इन करते टाइम पर दोबारा से सेम प्रोसेस होगी। सेम प्रोसेस किसके रिगार्डिंग, दोबारा से आपकी फ़ोटो क्लिक होगी, दोबारा से आपकी आईडी की भी फ़ोटो क्लिक होगी, उसके बाद ही आपका प्रोसेस दोबारा से वहीं पर स्टार्ट हो जाएगा जहां पर आपका लॉग आउट हुआ था, ठीक है। इसके बाद क्या करोगे, इसके बाद आप लोग कर दोगे पीडीएफ को अपलोड, ठीक है। अगर आपका लॉग आउट हो भी जाता है दोबारा से लॉग इन करो और उस पर कर, क्या कर दो, पीडीएफ अपलोड कर दो। पीडीएफ में सबसे बड़ी गलती बच्चों ने बहुत बड़ी गलती की है। इवन मैंने हर वीडियो में अपने लाइव इंटरेक्शन में भी बच्चों को यही बोला कि पीडीएफ का रीनेम ज़रूर करना। कुछ बच्चों को रीनेम का मतलब ही नहीं पता था, तो रीनेम करना ज़रूरी है। रीनेम का मतलब क्या होता है, दोबारा से उसको नाम देना। कई बार क्या है, हम लोगों ने जैसे पीडीएफ बनाई तो वहाँ पर अपने आप लिखा जाता है ए बी सी डी, कुछ भी ऐसे लिखा जाता है, ठीक है, या वन टू थ्री फोर। वो क्या है, एप्लीकेशन अपने आप नाम देती है।
बट pdf का रीनेम करना ज़रूरी है, गाइडलाइंस भी, भी लिखा है। रीनेम क्या करोगे, pdf का रीनेम दोगे आप अपना रोल नंबर। क्या दोगे, रोल नंबर। उसी से ही आप उनके टीचर्स को पता चलेगा कि हाँ ये पर्टिकुलर बच्चा है जिसका ये आंसर शीट है या जिसकी ये pdf है, ठीक है। रोल नंबर दोगे। अब रोल नंबर के साथ साथ आप एक और चीज़ लिख सकते हो, सब्जेक्ट का नेम या सब्जेक्ट का कोड। क्या लिख सकते हो, सब्जेक्ट नेम या फिर सब्जेक्ट कोड। बच्चों को सब्जेक्ट कोड और पेपर कोड में भी बहुत बड़ी कंफ्यूजन है, मैं इसके रिगार्डिंग भी आप लोगों को बता देती हूँ, वीडियो पूरी रन करना। तो सब्जेक्ट नेम या सब्जेक्ट कोड में भी जो कंफ्यूजन है वो क्लियर हो जाएगी। पहले हम लोग देख लेते हैं कि रोल नंबर, आप लोग क्या करोगे, फाइल का रीनेम करोगे, pdf फाइल का रीनेम करोगे। जब सेव करते हो तब भी ऑप्शन आता है रीनेम करने का, जब ऑलरेडी सेव हो जाती है तो वहाँ पर एक और ऑप्शन आता है थ्री डॉट्स के ऊपर क्लिक करके कोई भी एप्लीकेशन यूज़ कर लो, वहाँ पर रीनेम का ऑप्शन ज़रूर मिलेगा आपका। रीनेम करोगे pdf का, क्या करोगे, रोल नंबर, अपना रोल नंबर, और रोल नंबर के साथ साथ आपको याद रहे कि कौन से सब्जेक्ट की pdf है, उसके इसी के लिए आप क्या करो, अपना सब्जेक्ट का नेम भी लिख दो। ये बच्चे बड़ी गलतियाँ की है, ये ध्यान जरूर दे देना, pdf का रीनेम करना। एक सबसे बड़ी गलती बच्चों ने क्या की है, admit card नहीं लगाया, जबकि गाइडलाइंस में प्रॉपरली मेंशन है कि pdf बनाते टाइम पर फर्स्ट पेज आपका क्या होना चाहिए, फर्स्ट पेज होना चाहिए आपका admit card. Admit card होना ज़रूरी है। admit card मतलब आपका रोल नंबर, फर्स्ट पेज आप उसको admit card लगाओगे ही लगाओगे। कोई बात नहीं, फर्स्ट टाइम अगर बच्चे से गलती हो गई है, अगले वाले आने वाले पेपरों में रखें ध्यान, ठीक है, admit card ज़रूर लगाएं। एक और बच्चों से गलतियां हुई हैं कि बच्चों ने शीट्स नंबर नहीं लिखे, सिग्नेचर नहीं किए, कोई बात नहीं, अगर फर्स्ट टाइम किया तो चेक हो जाएगा, बट फर्दर आप लोग ध्यान रखना, ठीक है। और एक और चीज़, यहाँ पर बच्चों ने क्या किया, उन्होंने उनसे ये गलती हुई है कि admit card को समझ लिया फर्स्ट पेज, और जो शीट है आंसर शीट का जो फर्स्ट पेज था उसको समझ लिया सेकंड। तो ऐसा नहीं है, admit card का कोई पेज नंबर नहीं है, आंसर शीट के पेज नंबर स्टार्ट है वन टू थ्री फोर, और ये लिख देना टोटल आंसर शीट आप लोगों ने भरी कितनी है, फर्स्ट पेज पे वो लिखना ज़रूरी है, ठीक है। इसके रिगार्डिंग नेक्स्ट है हमारे पास upload pdf on time. pdf upload नहीं की, जैसे हमारे पास इवनिंग का शेड्यूल था डेढ़ बजे से साढ़े चार बजे तक तो पेपर था, और उसके बाद एक घंटा एक घंटा एक्स्ट्रा दिया था, मतलब कि साढ़े पाँच तक। कुछ बच्चों ने क्या किया, पाँच पच्चीस ये पाँच बीस पे ट्राई करना शुरू किया pdf अपलोड करना। ऑब्वियसली उसमें तो प्रॉब्लम आनी ही थी, कई बार हमारी फाइल साइज भी हैवी हो जाती है, कई बार नेटवर्क प्रॉब्लम भी हो जाती है, कई बार सॉफ्टवेयर में भी प्रॉब्लम हो जाती है। तो बच्चों ये याद रखना, एक घंटा इनफ टाइम है, तीन घंटे में आपका इजीली पेपर हो जाता है। इसके बाद आपको pdf बनानी है, आराम से बनाओ, pdf को अपलोड करना आराम से एक घंटे में कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। सो pdf जो है अपलोड टाइमली करना, पाँच बजे से लेट मत करना इवनिंग शेड्यूल में, ठीक है। और जैसे मॉर्निंग शेड्यूल का टाइम मैक्सिमम टाइम क्या है डेढ़ बजे तक, तो एक बजे से लेट मत करना मॉर्निंग वाली शिफ्ट में।
एक बजे तक मॉर्निंग वाली शिफ्ट में अपलोड कर देना और पाँच बजे तक इवनिंग वाली शिफ्ट में pdf अपलोड कर देना, क्योंकि फर्स्ट पेपर में बच्चों के साढ़े पाँच तक भी अपलोड नहीं हुई थी। फिर बच्चे बहुत ज़्यादा टेंशन में आ गए थे कि हमें क्या करें, हम कैसे अपलोड करें, कहाँ जाएँ, क्या हमारी रीअपियर आ जाएगी एंड ऑल। तो फिर भी ये हुआ था कि बच्चों की जो सॉफ्टवेयर पे अपलोड हो गई थी पौने छः तक भी, छः बजे तक भी फाइल अपलोड हुई है। बट ऐसा देखो श्योरिटी तो नहीं है ना कि अगली बार भी आपकी अपलोड हो जाएगी या नहीं होगी। तो सभी बच्चे आप अपना खुद ध्यान रखें कि सभी के सभी टाइमली अपनी pdf अपलोड कर दें, ठीक है। अब चलते हैं हमारे पास जो बच्चों की क्वेरीज थी, जो सब्जेक्ट कोड और पेपर कोड में। सब्जेक्ट कोड और पेपर कोड अलग-अलग होता है। पेपर कोड जो है आपके क्वेश्चन पेपर में लिखा होता है राइट साइड में ऊपर, ठीक है, जैसे one two three four, this is called paper code, ठीक है। सब्जेक्ट कोड क्या होता है? सब्जेक्ट कोड अलग होता है हमारे पास। सब्जेक्ट कोड ऐसे लिखा होता है बी सी, जैसे कल वाला जो पेपर था इनकम टैक्स का three zero one, B C three zero one ये है आपका सब्जेक्ट का कोड, ठीक है। और पेपर कोड क्या है वन टू थ्री फोर, जो आपका ऊपर राइट साइड में लिखा होता है ना, जैसे ये तो मैं एग्जांपल दे रही हूँ one two three four numeric form में होगा, आपका नंबर में होगा वन टू थ्री फोर, ठीक है, ऐसे होगा। ये होता है आपका पेपर कोड। और बी सी जैसे ऐसे करके लिखा होता है या एम सी ऐसे करके लिखा होता है या जो भी है आगे जो भी आपका स्ट्रीम चल रही होगी उसके अकॉर्डिंग, जो भी आपकी स्ट्रीम चल रही होगी उसके अकॉर्डिंग जो है हमारा, उसके अकॉर्डिंग जो लिखा, जो भी आपकी स्ट्रीम चल रही होगी उसके अकॉर्डिंग आगे लिखा होता है, जैसे कि B C three zero one, B C three zero two, B C three zero three, ऐसे करके आप लोगों के लिखे होते हैं। ये होते हैं आपके पास सब्जेक्ट कोड, ठीक है। पेप आपको क्वेश्चन पेपर में जब आप देखोगे आप लोगों को answer sheet में लिखने हैं आपके पेपर कोड। ये बच्चे ध्यान रखें कि ये ये गलतियां हुई हैं, ये ये अलर्ट मैसेजेस आए हैं, पेपर कोड की गलती हुई है, pdf का रीनेम नहीं किया, admit card नहीं लगाया, सिग्नेचर नहीं लगाया, टोटल नंबर ऑफ शीट्स नहीं लिखी बच्चों ने। ये सारी गलतियां आगे वाले पेपरों में मत दोहराना। एक बार तो आपकी pdf लेट अपलोड हो गई, हो सकता है अगली बार ना हो। तो सभी को मैं ये बोलना चाह रही हूँ क्योंकि आप लोगों के अच्छे के लिए हम लोग बात करते हैं, हम लोग चाहते हैं कि सभी का रिजल्ट अच्छा आए, सभी अच्छे नंबरों से पास हो जाएं। इसीलिए आपको मैं चाह रही हूँ कि आप लॉगिन भी टाइम से करें, आप मैसेजेस का भी ध्यान रखें। आप लोगों को क्या करना है, आपको बार-बार फेस ऊपर ज़रूर करना है और ट्राई करना कि आपकी अगर शीट नहीं दिख रही तो आपके हाथ की मूवमेंट ज़रूर दिखती रहे वीडियो में, ठीक है। और क्या करना, pdf टाइम से ज़रूर ज़रूर बना लेना। I hope ये सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। जो बच्चों ने पहले पेपर में गलती की है वो अपने आने वाले पेपरों में मत, जो बच्चों ने अभी गलतियां की हैं वो अपने आने वाले पेपरों में मत करना, मैं ये चाह रही हूँ। प्लस जिनका अगर एग्ज़ाम फर्स्ट टाइम है, आगे बहुत सारे बच्चे हैं जिनका फर्स्ट टाइम एग्ज़ाम होगा सॉफ्टवेयर के थ्रू, वो भी वीडियो को देखकर आप लोग देख सकते हो कि ये वाली गलतियां मत करो आप। सो I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को फर्दर ज़रूर शेयर करते रहें। So thank you and have a nice day.